Hello student, welcome back. We were talking about the lesson heat, in which we were talking about the uh, clinical thermometer and laboratory thermometer, and then we were talking about uh, what is conductor and insulator. Then we were talking about uh, sea breeze and land breeze. Sea breeze और लैंड ब्रिज की हम बात कर रहे थे। तो सी ब्रिज होती है जब गर्म हवा समुंदर से समुंदर से ठंडी हवा गर्म हवा वाले इलाकों में जाती है और गर्म हवा कोस्टल एरिया की बात कर रहे हैं तो वहाँ से समुद्र से ठंडी हवा घरों की तरफ आती है, तो वो सी ब्रीज होता है। तो ये इस पिक्चर में भी दिखाया गया है कि जैसे ही जो कोस्टल एरिया है तो वहाँ पर जो गर्म हो जाते हैं, जब धरती गर्म हो जाती है तो वहाँ से गर्म हवा समुद्र की तरफ चलनी शुरू हो जाती है और समुद्र से ठंडी हवा धरती की तरफ शुरू हो जाती है। तो ये पिक्चर में दिखाया गया है, तो ये डे टाइम की बात है, तो इसको कहते हैं हॉट, जो सी ब्रिज कहते हैं। और जैसे ही हम बात कर रहे थे नाइट, रात की बात कर रहे थे, जैसे क्योंकि रात के समय जो पानी है वो धीरे धीरे ठंडा होता है और जो धरती है वो जल्दी ठंडी हो जाती है, इसलिए जो धरती की जल्दी ठंडा होने से वहाँ की ठंडी हवाएँ धरती से समुद्र की तरफ चलना शुरू हो जाती हैं। तो ये देखिए यहाँ से अपोजिट जा रही हैं ये वाइट कलर में, तो ये और समुद्र में अभी गर्मी है, वहाँ का पानी गर्म है, तो इधर हॉट दिखाया गया, इधर कोल्ड दिखाया गया कोस्टल एरिया में घरों की तरफ, तो वहाँ से ठंडी हवाएँ समुद्र की तरफ चलती हैं, तो इसको लैंड ब्रिज बोलते हैं। When we come out in the sun we feel warm. जैसे हम बाहर धूप में निकलते हैं तो हमें गर्मी महसूस होती है। How does the heat from the sun reach us? सूर्य से गर्मी हमारे तक कैसे पहुंचती है? It come reach it can not reach us by conductor और convection as there is no medium such as air in most part of the space between the earth and the sun. और समुद्र, क्योंकि हमने यहाँ तो बात कर ली कि हवा में से हीट एक जगह से दूसरी जगह चली जाती है, कंडक्टर से चली जाती है या कन्वेक्शन से चल, कंडक्शन से और कन्वेक्शन से हीट एक जगह से दूसरी जगह चली जाती है, परंतु जो सूरज है वो हमसे इतनी दूर है और बीच में ऐसी ऐसी लेयर्स आती हैं जो हमारी, उनके बीच में हवा ही नहीं है, ऑक्सीजन ही नहीं है, तो वहाँ से हीट इतनी दूरी पर कैसे आती है? ना वो कंडक्शन है ना कन्वेक्शन है। तो in most part of the स्पेस, स्पेस के बहुत से भागों में अर्थ और सूरज के बीच और धरती के बीच में हवा ही नहीं है, तो फिर वहाँ से हीट हम तक कैसे पहुँचती है? From the sun the heat come to us by the another process known as radiation. तो वो एक रेडिएशन तिरंगों के रूप में हमारे तक पहुँचती है। समुद्र जो सूर्य से धरती पर जो गर्मी आती है वो सूर्य तिरंगों के रूप में, रेडिएशन के रूप में आती है। The transfer of the heat by radiation does not require any medium. तो रेडिएशन को कोई मीडियम की ज़रूरत नहीं पड़ती, ना कंडक्शन की ना कन्वेक्शन की। तो it can take place whether a medium is present और नॉट। तो इस यह तो आ ही जाएगी, चाहे कोई मीडियम बीच में हो चाहे ना हो, हवा बीच में हो ना हो, रेडिएशन ने तो एक जगह से दूसरी जगह चले ही जाना है। When we sit in front of a room heater, जैसे ही हम we get heat by this process, जैसे हम रूम हीटर के पास बैठते हैं तो हम, हमें गर्मी महसूस होती है। A hot utensil kept away from the flame cool down as it transfer heat to the surrounding by radiation. जब हम गर्म बर्तन को, अ, फ्लेम से, आग से दूर कर देते हैं, वह ठंडा होना शुरू हो जाता है। Our body to give heat to the surrounding and receive heat from it by radiation. तो हमारा शरीर भी क्या होता है, गर्म, अ, body to give heat to the surrounding, surrounding में अपन, अपनी हीट को बाहर भेजती है इन्वायरमेंट में, and receive heat from its by surrounding और रेडिएशन, और बाहर से जो हीट लेती है वह रेडिएशन के साथ ही लेती है, तिरंगों के रूप में अपने अंदर खींचती है। All hot bodies radiate heat, जितनी भी गर्म चीज़ें होती हैं वो हीट को रेडिएट करती हैं, तरंगों के रूप में छोड़ती हैं हीट को। When this heat fall on some object, जैसे वह हीट किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर पड़ती है, a part of it is reflected, a part it absorbed, a part may be transmitted. तो उसका क्या होता है, उस ऑब्जेक्ट का कुछ कोई भाग तो उसको रिफ्लेक्ट कर देता है, अपने ऊपर से वापस भेज देता है। कुछ पार्ट ऐसा होता है कि उसको अपने अंदर खींच लेता है हीट को, और कुछ ऐसे होते हैं कि उसको ट्रांसमिट करके अपने अंदर से गुजार के दूसरे पास, दूसरी जगह पर भेज देते हैं। तो ये तीन तरह से ये प्रोसेस होता है, या तो अपने पास से वापस भेज देता है, या अपने अंदर खींच लेता है, या अपने अंदर से भी, अपने अंदर से गुजार के दूसरे के पास भेज देता है। This trans temperature of the object increase due to the absorption part of the heat. जब किसी ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर बढ़ता है, तापमान बढ़ता है, तो वो क्यों बढ़ता है? क्योंकि वह हीट को अपने अंदर खींच रहा है, तो उसका टेम्परेचर बढ़ जाएगा। Why Are you advised to use an umbrella when you go out in the sun? आप जब किसी बाहर धूप में निकलते हो तो क्यों कहा जाता है कि आप छाता लेके जाएँ, अम्ब्रेला लेके जाएँ? तो इसका आंसर आपको मिलेगा जैसे हम आगे पढ़ते जाएँगे तो आप इसका आंसर समझना। Kind of cloth we wear in summer और विंटर, तो हम गर्मी और सर्दी में किस तरह के कपड़े पहनते हैं और क्यों पहनते हैं? You know that in summer we prefer light colour cloth, क्योंकि समर गर्मी में हम लाइट कलर के कपड़े पहनना पसंद करते हैं। In winter we usually wear dark colour cloth, गर्मी और सर्दी में हम डार्क कलर के कपड़े पहनते हैं। Why it it so, let's find out. ऐसा क्यों है? एक्टिविटी 4.10 में बताया गया है कि take two identical tin can, दो आइडेंटिकल टीन के बर्तन लीजिए, कैन लीजिए। Paint the outer surface of the one black and the other white. उसका एक कैन को वाइट कलर कर दीजिए बाहर की साइड में और दूसरे पे वाइट, ब्लैक कलर कर दीजिए। एक पे ब्लैक करना है, दूसरे पे white. Pour equal amount of water in each and level them in the mid day sun from about an hour. और उनको अंदर इक्वल मात्रा में पानी डालकर दोनों बर्तनों के अंदर सूर्य की धूप में, जब पूरी धूप दोपहर का समय हो, एक घंटे तक पानी के धूप के अंदर रखना है। Measure the temperature of water in both the can, वो दोनों कैंस के अंदर से, दोनों डिब्बों के अंदर से उस पानी के तापमान को एक घंटे बाद नोट करना है। Do you find any difference in the temperature, temperature क्या उनके तापमान में कोई फ़र्क नज़र आता है? In which can in the water warmer, किस कैन के अंदर सबसे ज़्यादा गर्म पानी है? You can feel the difference even by touching water in the two can. और हम उस दोनों कैन के अंदर हाथ डालकर भी महसूस कर सकते हैं कि किसका पानी ज़्यादा गर्म है, किस कैन का पानी ठंडा है। एक्टिविटी 4.111 में fill the two can used in activity 10 with the same amount of hot water at the same temperature. Leave the can in a room और इन ए शेड। एक्टिविटी 4.11 में क्या कहा गया कि उन्हीं दोनों कैनों को जो भी जिनको हमने ब्लैक और वाइट रंग किया था उनके अंदर सेम मात्रा में पानी डालकर उनको कमरे के अंदर रखना है या जहाँ पर छाया आ रही हो वहाँ रखना है। Note the temperature of the water after 10 और 15 मिनट, 10-15 मिनट बाद उनका टेम्परेचर नोट करना है। Does the temperature of water in both the can fall by the same amount, क्या दोनों कैंस का जो टेम्परेचर है, तापमान है, वो कम या हुआ या बढ़ गया, ये देखना है। क्या दोनों का टेम्परेचर कम होता है? Do these activity suggest to the reason why it is more comfortable to wear light colour cloth in the summer and dark colour cloth in the winter. तो इस एक्टिविटी से हम यह समझ सकते हैं कि हम गर्मियों में लाइट कलर के कपड़े क्यों पहनते हैं और सर्दी में डार्क कलर के कपड़े क्यों पहनते हैं। Dark surface absorb more heat and there therefore we feel comfortable with dark colour cloth in the what winter. जो डार्क कलर के कपड़े हैं वो ज़्यादा हीट को, गर्मी को अपने अंदर खींचते हैं, इसलिए हमें डार्क कलर के कपड़े सर्दी में पहनते हैं क्योंकि सर्दी में हमें धूप की ज़रूरत होती है और डार्क कलर के कपड़े होते हैं धूप को अपने अंदर खींचते हैं। Light colour cloth reflect most of the heat that fall on them. और लाइट कलर के जो कपड़े होते हैं उनके ऊपर जैसे ही हीट पड़ती है वो उसको रिफ्लेक्ट कर देते हैं, अपने से बाहर भेज देते हैं, अंदर नहीं आने देते। Therefore we feel more comfortable wearing than in the summer. तो इसलिए हम लाइट कलर के कपड़े गर्मियों में पहनना ज़्यादा पसंद करते हैं क्योंकि लाइट कलर जो है अपने अंदर हीट को नहीं जाने देता, वो उसको बाहर रिफ्लेक्ट कर देता है। Wooden cloth keep us warm in winter. Woollen cloth, sorry, जो वुलन क्लॉथ है ऊन के कपड़े हमें गर्मियों में, सॉरी सर्दी में गर्म रखते हैं। In the winter we use woollen cloth. Wool is wool is poor conductor of the heat. जो ऊन है वो गर्मी का एक पुअर कंडक्टर है। Moreover there is an air trap in between the wool fibre. जैसे ही हवा ऊन के जो रेशे हैं उनके अंदर ट्रैप हो जाती है, पकड़ ली जाती है, the air prevent the flow of the heat from our body to the cold surrounding, so we feel warm. तो हवा को ट्रैप कर लेती है, हवा जो अंदर हमारे शरीर की जो गर्मी है उस गर्मी को बाहर नहीं जाने देती। गर्म कपड़े जो ऊन है ऊन के जो रेशे हैं वो हमारे शरीर की गर्मी को बाहर नहीं जाने देते और बाहर की ठंड को अंदर नहीं आने देते। इसलिए हमें गर्मियों में जो ऊनी कपड़े पहनते हैं और हमारा बॉडी का टेम्परेचर जो है वो ठीक रहता है, गर्म रहता है। हम suppose you are giving the choice in winter of using either one thick blanket और two thin blanket join together, what would you choose and why. अगर आपको सर्दी में एक मोटा कंबल दिया जाए या फिर दो पतले पतले कंबल दिए जाएं तो आप किसको चूज़ करोगे? Remember that there would be a layer of air in between the blanket. कि ब्लैंकेट है, there would be a layer of air in between the blanket. Blanket के अंदर जो है लेयर होगी एक, ये हवा की एक लेयर हो-, होगी। तो आप किस को लेना पसंद करोगे? तो it's all from the lesson. If you have any query, आपको कहीं से कुछ समझ ना आया हो, यू कैन आस्क मी, आप मुझसे पूछ सकते हैं। इसके क्वेश्चन आंसर हम आपको बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो आप इन वीडियो को ज़रूर सुनें ताकि आपको किसी भी लेसन की जो डिटेल्स जब तक हम नहीं पढ़ेंगे तब तक हमें उसकी डीप नॉलेज नहीं होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए हैव ए ग्रेट डे।